नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से malva ki kheti यूट्यूब चैनल पे। किसान साथियों, पिछले दिनों मैंने एक वीडियो अपलोड किया था ऊटी लहसुन की खेती से संबंधित। कुछ किसान भाइयों के कमेंट आए थे कि हम देसी वैरायटी और G2 lahsun की वैरायटी को लगाना चाहते हैं, तो आप इसकी बुआई का उपयुक्त समय बताएं। साथ ही उन्होंने पूछा था कि यदि समय से पहले इस वैरायटी को यदि हम लगा देते हैं तो हमें क्या नुकसान हो सकता है। तो किसान साथियों, इसी कड़ी में मैं आज बात करने वाला हूँ गरीब किसान भाइयों की ऊटी लहसुन, या यूँ कहें कि सेकंड ऊटी जिसे कहा जाता है, जो कि G2 के नाम से जाना जाता है। किसान साथियों, ये एक ऐसी वैरायटी है जो देसी वैरायटी से भी बाज़ार में पाँच सौ हज़ार रुपये क्विंटल प्रति ज़्यादा जाती है। साथ ही साथ किसान साथियों, इसमें कुछ ऐसे गुण हैं जो यदि आप इसे लगाते हैं तो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। पूरी जानकारी इस वीडियो में कवर करेंगे, क्या इस वैरायटी के गुण हैं, क्या है दोष, कब है लगाने का उपयुक्त समय, और किसान साथियों पूरी डिटेल से बात करेंगे ए टू जेड। तो पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा। किसान भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं कि अभी जो समय है वो है ऊटी फर्स्ट जिसे कहा जाता है, उस लहसुन की वैरायटी को लगाने का। सामान्यतः किसान साथियों 20 अगस्त के बाद ये किसान भाई इस वैरायटी को लगाना शुरू कर देते हैं। इसकी बुआई किसान साथियों आप 15 नवंबर तक कर सकते हैं, लेकिन किसान साथी अगेती रूप से इस वैरायटी को लगाते हैं ताकि उन्हें शुरुआत में बाज़ार भाव अच्छा मिले। जैसा किसान साथियों आप देख पा रहे हैं, इस वर्ष इसका भाव पचास हज़ार रुपये प्रति क्विंटल गीले माल का या बीज का भाव है। और इस बीज को सुखा कर लगाते हैं तो किसान साथियों कितना कम हो जाता है, कितना ज़्यादा महंगा इसका बीज है। सभी किसान भाई इतना महंगा बीज लगाकर लहसुन की खेती नहीं कर सकते हैं। तो कुछ किसान भाई समय से बुआई करते हैं और वो लगाते हैं देसी वैरायटियाँ। किसान साथियों, ऊटी फर्स्ट वैरायटी लगाने के लिए या तो आपको हरी खाद लगानी पड़ेगी या खेत को खाली छोड़ना पड़ेगा। लेकिन यदि आप दूसरी वैरायटियाँ लगाते हैं जो समय पे लगाई जाती है, उन वैरायटियों में किसान साथियों आप खरीफ सीजन की फसल भी ले सकते हैं, या चाहे आप तो सोयाबीन की फसल ले या ले आप उड़द मूंग की। तो किसान साथियों, यदि आप G2 lahsun लगाना चाहते हैं तो कभी भी खेत को खाली ना छोड़ें, क्योंकि यह जो वैरायटी है अगेती रूप से बिल्कुल बोने के लायक नहीं है। इसमें इतनी विशेषता है, लेकिन सबसे बड़ा जो गुण और दोष है किसान साथियों वो यही है कि इस वैरायटी को जल्दी नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि अभी बारिश का सीज़न है किसान साथियों, और ये जो वैरायटी है ज़्यादा जल लग्नता सहन नहीं कर सकती है, या यूँ कहें कि इसको पानी की बहुत कम आवश्यकता होती है, जिस कारण यदि खेत लगातार गीले रहते हैं तो इसका जो कंद है वो सड़ भी सकता है। साथ ही किसान साथियों, यदि आप मेड़ पद्धति से भी बुआई करते हैं तो यदि आप पौधों को तो बचा लेंगे, लेकिन एक दिक्कत यह आएगी कि इसमें आगे चलकर फ्रूटिंग की बहुत समस्या आएगी। फ्रूटिंग किसान साथियों कहने का मतलब है पत्तियों से पत्तियां निकलना, कंद का डिज़ाइन बिल्कुल बिगड़ जाता है, शेप बिल्कुल बिगड़ जाता है, वजन उसमें बिल्कुल कम हो जाता है, बाज़ार भाव नहीं मिल पाता है और अगेती रूप में लगाने से इसमें किसान साथियों आगे चलकर पौधों की संख्या काफ़ी कम हो जाती है, क्योंकि अब जो समय आएगा किसान साथियों वो आएगा सर्द गर्म। या यूँ कहें कि नीचे ज़मीन गीली रहेगी और जब हम सोयाबीन की कटाई करते हैं तब आपने देखा होगा कि कितना ज़्यादा तापमान रहता है। ऊपर से आग बरसती है, समझ लो इतनी गर्मी और नीचे खेत गीले हैं। उस समय किसान साथियों फंगस लगने के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं और फंगस के कारण पूरी की पूरी जो कलियाँ हैं वो सड़ जाती हैं, क्योंकि ये वैरायटी जल लगने का सहन बिल्कुल भी नहीं कर सकती हैं। जहाँ पर देसी वैरायटियों में किसान साथियों आप 10 से 12 सिंचाई करते हो तो वहाँ पर ये केवल 8 से 9 सिंचाई में अच्छा उत्पादन दे देती हैं। सबसे बड़ी बात है किसान साथियों, ये काफ़ी सारे रोगों के लिए प्रतिरोधक क्षमता रखती हैं। और एक और ख़ास बात है इसमें है कि जहाँ पर देसी लहसुन की वैरायटी नहीं होती है, या यूँ कहें कि जिन खेतों में देसी लहसुन की वैरायटी नहीं होती है, ख़राब हो जाती है, वहाँ पर आप G2 lahsun को लगा सकते हैं। किसान साथियों, इसका जो कली होती है वो काफ़ी बड़ी होती है और अलग-अलग क्षेत्र में बीघा भी कम ज़्यादा है, उस हिसाब से इसका बीघा के हिसाब से बीज के कलियों का वजन देखिए किसान साथियों, तो आपको तीन क्विंटल से साढ़े तीन क्विंटल तक कलियाँ आकार के हिसाब से लग सकती हैं। यदि कलियाँ छोटी होगी तो किसान साथियों बीज की मात्रा कम लगेगी और यदि आपका बीघा भी छोटा है तो ये भी कम लगेगी। लेकिन ये एक वैरायटी ऐसी है किसान साथियों जो कम खर्च में भी अच्छा उत्पादन दे देती है। कम पानी की आवश्यकता है, कम खाद की आवश्यकता है। जहाँ पर लहसुन से खेत खराब हो चुके हैं वहाँ पर आप इसको लगा सकते हैं। और इसकी जो स्टोरेज है किसान साथियों, उसमें सबसे बड़ी दिक्कत यह आती है कि किसी किसी वर्ष जब आप आखिरी में सिंचाई करते हैं उस समय यदि आपका सिंचाई का जो तरीका, जो शेड्यूल है वो यदि गलत हो जाता है तो कलियाँ मरने की समस्या बहुत ज़्यादा आ जाती है। इसीलिए बहुत सारे किसान भाई इस वैरायटी को नहीं लगाते हैं, क्योंकि बहुत सारे किसान भाइयों की धारणा बनी हुई है कि लहसुन में ज़्यादा पानी देने से ज़्यादा पैदावार होती है। हालांकि किसान साथियों, लहसुन में पानी की ज़्यादा आवश्यकता है। वो आवश्यकता इसलिए है कि लहसुन की जो जड़ें होती हैं वो उतली रूप से होती हैं, ज़्यादा गहरी नहीं जाती हैं, जिसके कारण वो नीचे से नमी नहीं खींच पाती हैं। लेकिन जल लग्नता ये बिल्कुल भी सहन नहीं करती हैं। इसीलिए किसान साथियों, यदि आप लहसुन लगा रहे हो तो आप मिनी स्प्रिंकलर ज़रूर लगा लें, क्योंकि किसान साथियों आप उसका सिंचाई देने का तरीका आपको दो से तीन फ़ायदा देगा। पहला है किसान साथियों कि आपके खेतों में ज़मीन है वो मुलायम बनी रहेगी और जब ज़मीन मुलायम बनी रहेगी तो कंदों का विकास अच्छा होगा। दूसरा किसान साथियों, इसमें खतरनाक कीट लगता है लहसुन की सभी वैरायटियों में, वो आता है थ्रिप्स। और थ्रिप्स नियंत्रण में किसान साथियों आपकी दवाइयों का खर्च आधा हो जाएगा, यानी 50% दवाइयों का खर्च आप बचा लेते हैं यदि आप स्प्रिंकलर से सिंचाई करते हैं। तीसरा है किसान साथियों, पानी की बचत होती है, क्योंकि स्प्रिंकलर सिंचाई में बहुत ही कम पानी की आवश्यकता होती है।
और अगले फ़ायदे की बात करें किसान साथियों तो वो है आपका समय बर्बाद नहीं होता है, क्योंकि किसान साथियों बार बार लहसुन में पानी लगाना, क्यारी में उलटना, उसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। और यदि आप स्प्रिंकलर सिस्टम लगा देते हैं तो आप रात में भी और दिन में भी जब चाहे आप उसमें कृत्रिम रूप से बारिश कर देते हैं। यानी स्प्रिंकलर लगाने से लहसुन की फसल में कितने सारे फ़ायदे आपको देखने को मिल सकते हैं। जी टू वेराइटी किसान साथियों बाज़ार में आपको मिल जाएगी। मंडी में आप जाइए, किसी किसान भाई से संपर्क कीजिए, उनसे बीज क्वालिटी का माल है वो अच्छे रेट में ले लीजिए और उनको भी बीज के हिसाब से ही पैसे दे किसान साथियों। आप कम पैसे देने की कोशिश ना करें कि मंडी के बराबर तो उनको पैसा मिलना ही चाहिए, क्योंकि एक अच्छा बीज किसान साथियों आपकी अच्छी फसल के लिए बहुत ही आवश्यक है। तो जब भी आप किसान साथियों लहसुन की जी टू वेराइटी लगाएं तो एक बात का ध्यान रखें, इसे समय से लगाएं। समय से कहने का मतलब किसान साथियों इसकी बुआई का समय यदि देखा जाए तो मध्य अक्टूबर से मध्य नवंबर के बीच में अच्छा रहता है। न तो ज़्यादा फंगस लगने का खतरा रहता है और न ही ज़्यादा पौधे जाने की समस्या रहती है। यदि इसे थोड़ी सी अर्ली रूप में लगाना चाहते हैं किसान साथियों तो पाँच अक्टूबर के बाद इसे लगाएं। इससे पहले इस वेराइटी को मेरे हिसाब से तो आप न लगाएं, क्योंकि किसान साथियों मैंने भी दो से तीन बार प्रैक्टिकल करके देखा है, बिल्कुल लहसुन की जो जी टू वेराइटी है अगेती बिल्कुल रूप से नहीं होती है। और इसमें जो मैंने आपको बताया है पौधे जाने की समस्या भी होती है, साथ ही साथ आगे चलकर फ्रूटिंग की समस्या आ जाती है, जिससे कि काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो यदि आप G2 lahsun को लगाना चाहते हैं तो किसान साथियों इसे समय पे लगाएं और आप ऐसी भूमि का भी चयन कर सकते हैं जो हल्की भूमि हो, लेकिन आपको वहाँ पर देसी खाद की पर्याप्त मात्रा देनी पड़ेगी। जल निकास की व्यवस्था अच्छी रखें और बार बार सिंचाई इसकी ना करें, आवश्यकता के अनुरूप ही इसकी सिंचाई करेंगे किसान साथियों, आपको अलग ही देखने को मिलेगी। इस खेत के पास जब आएंगे किसान साथियों तो आपको देखकर आनंद आ जाएगा कि वाह क्या लहसुन खड़ी, क्योंकि गरीब किसान भाइयों के लिए ही ये फर्स्ट उठी है। बीज काफ़ी महंगा होता है, इसलिए आप अपने हैसियत के हिसाब से किसान साथियों शुरुआत में लगाएं, घर का बीज बना लें और उसके बाद किसान साथियों थोड़ा तो आपको अनुभव हो जाएगा और हो जाएगा साथ में आपके पास पर्याप्त बीज। तो अगले वर्ष जब आप इसको लगाएंगे तो आपके पास पर्याप्त बीज होगा, आपका अनुभव होगा और होगी आपकी अच्छी फसल। तो किसान साथियों इस वीडियो से संबंधित यदि कोई आपका सवाल है तो आप कमेंट में मेंशन कर सकते हैं। इस वेराइटी को आपने लगाया है और अपना जो अनुभव लिया है उसको भी कमेंट में मेंशन कर सकते हैं, ताकि अन्य किसान भाइयों को इस जानकारी का भी लाभ हो जाए। किसान साथियों किसी भी प्रकार की समस्या के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। जो अपने क्षेत्र में फसलें होती हैं और यदि मैं उनको लगाता हूं तो उनसे संबंधित मेरा कोई यदि अनुभव होगा तो मैं आप लोगों के साथ शेयर जरूर करूँगा। किसान साथियों फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप ख्याल रखिएगा, आप अपना, अपने परिवार का और अपने पशुधन का। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।